जय श्रीदाम, जय बाला जी माराज बक्तो, मैं बाला जी के सेवक, संकठारी उसारा बनाना बता रहा हूं आपको फिर से, भर में जिनके संकठ है जो जाते नहीं है, अराम तो पड़ता है, लेकिन समस्या बनी रहती है, या पूजा पार्ड इतना जादा नहीं कर सकते आप, या खतरनाक संकठ है, तब के लिए उसारा बना सकते हैं, ऐसे जैसे बता रहा हूं, एक चीछ और, कि जिनके फिर में संकठ नहीं है, वो भी अगर महंधिपूर जा रहा है, तो उसारा बना कर लिया सकते हैं, ताई धर में शुक्षान के रहे, कि तरह कोई आधा बाता ना जाडू लगा करके मिट्टी होती है, तो तो ऐसे थोड़ी थोड़ी चावाल ले लेंगे उन्हें हल्दी में थोड़ी से हल्दी दाल की पीला कर लेंगे, और जितने भी कम रहें सब के कम रहें को 4-4-5 दाने रख देंगे, एक घंटे के तक या रात को रख दें, सुबह इनको खट्टा कर लें, ऐसे समझ लिए जाडू की धोलोगों इनको खट्टा कर लें यह समझे भाफ जाडू लगाने चालों नहीं कि रहें होती है, सबसे पहले, लाल कप्डा लेंगे, सवा मीटर, पूरा वीडियो देखेंगे तो समझ में आजाएगा आपको, बड़ा बड़ा के देखेंगे तो कुछ ही रह जाएगी और रह जाएगी तो रही जाएगी एक कौने में पहले इस सारी शीज़े बांद लेते हैं एक कौने में वह क्या-क्या चीज़ आज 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 मार्केट से समाझ लाएंगे जाएगा तटर रूपया सो रूपय केंदर आज भीडिवें के सेंसे जाएगी और को एक फ्सक्राइख लन् tillॉप जाएगे ल्यान तर रखनें एक एक ले लेंगे हैं और को है कि शास पूलज़ेंगे पारान के तर दुधाण है मखेटि खुछे के उन स्थाइं के लिए स्था भॉपी बॉना रहे हैं ये ले लेंगे इतनीują इसर गलत रहे है समाधिवली बाबा ने है कि थोड़ी थोड़ी लेनी है यह कि बहुत तारी लोग तो फिर वो बांदने में दिक्क्त आएगी थोड़ी-थोड़ी बताई थोड़ी-थोड़ी लीनी है है कि अण बागी यह बचा के रखकतें कोई और इसके लिए इस इमय कर सकते हैं यह पर चेटा लगाते मिश्ञ जब कराक्यद कमाल कर कि कज सांतर इसके इसमयान कि और प्रेत्राइब सरकार जी के चावल होते हैं साबुत चावल लेंगे तूटेवन ही होने चीए है चीए अभी कितने आइटम होगा हमारे एक दो तीन चार और पांच आइटम होगे सरसों काली और रिफीली तो दोनको एक ही मान रहे हैं तो चार आइटम होगे इसके बाद पांच लोंग के जोड़े लिए साबुत कम से कम पांच जाए अधा ग्यारा वाकिम हर्जी के उपर डिपेंड करता है एक दो तीव चार पांच कर सब युदरित् सबावत हो gefunden ही कर दें यह पाँ मेन रहे हैं यहêu रहा है मेन करएगे और युज में जड़ें तो क्या जोड़ेंड जोड़ें हाँ एटिपुर विंत्स को सखेंगे महराज है प्रित्रा सरकार सबसे विंती करता हूं मैं प्रभू हम पे किरपा करें हमारे घर में किसी तरह के भी कोई बूत बादा प्रेत बादा तंत्र बादा खीलन गलत तरीके से कोई चीज छोड़ी हो अपने साथ मैं आपका भोग रख रहा हूं अपने साथ लेके चलना प्रभू इस में हल्दी के घाट है काली सर्सों पीली सर्सों चावल है और उड़द है और लॉंग है सबी दीवताओं सी विंटि करें अपना भोग सुकार करें और हमारे घर में अपने दूतों को भेजें हमारे घर की गंदी शक्तियों को पकड़ करने के लिए और प्रभू मैं इसलिए भी यह सारा बना रहा हूं कि मैरे घर का केलन आप कर दीजिए आपके शक्तियां यहां कर लेका ओंदुलिए निदिए कि इसने किन्ति करने के बाद आप इसमें गांठ लगा देंगे जिए गिरने नहीं चाहिए जैसे सहूलियत से आप लगा सकें जितनी अच्छे सहूलियत से वैसे लगाए आप गांठ अच्छे लगने चीज़ें इसको फिलाल ऐसे गांठ लगा जटाओ ताकि यह निकलना ने चीज़ें इल्कुल भी टाकि यह झाट लगाए यह एक आप लगाए जो आराम से खुळाए कि टीक है मैं वैसी घांठ नहीं प्लाए अर्टा कि अंध्यू और जो हम गोले वाला हिस्सा लपेटेंगे उसमें गांठ ने लगते हैं कुछ लोग कहते हैं गांठ लगानी नहीं चीए ऐसे कहते हैं लेकिन हमने गांठ नहीं लगाई है नॉर्मल हमने हल्गा सा अटकाया है इसके ताकि ये खुले ने हैं और ये बालली मराज के लिए वह जुखा गोला होता है असा नारेल पानी पीते हैं नारेल पानी पैसा वाला बजता आए ये बजने वादा होना जी है यहां से रखेंगे हैं है किर में पलावा कि लेंगे है के लिए लगा तकी नहीं लगाते मैंने बहुत मामुली से लगाई तक ही वह चीज भी ना इतना तो वह जहता है फिंगा पिंना गांट के लेपडसकते हो पहले हो सारे में विन बिना कांट के बताया तक है शह पाना हुआस है वह इसलिए ताकि यह बिखरे नहीं बस ठीक है न मैं चाहता हूं कि आपने घर में से मिट्टी फिट्टी जब उठाई है वो सब चीज इस मोह नीच लिए कि चावल और डाल देते हैं जो हमने मिट्टी के उठाए थे ठीक है इस चावल डाल दिये कि इतना करके आपको कलावे से लपेट देलाएगे अगे अगे धूल हो मिट्टी की या चावल आपने जो मैंने बताया तो वैसे कर रखे हूं तो उससे बांध के लपेट ना रहे हैं अच्छे तरीके ते कलावा यह तना यादा लपेट नहीं उतना अच्छा है कि इतना जादा लपेटेंग उतना अच्छा है क्यों मैंने ऐसे करवाया क्योंकि यह वहां पर खुलता है महंदी बाला जी में जाकर वहां के जो पंडिक जी है संद महंत जी है उने खूलते हैं और अदास लगाते बाला जी से इसलिए हमेशा इसको ऐसे बान जी गांट जो खुल जाया है आए बहुत टाइट नहीं और यह जो पेटने तो गांट बादनी ही नहीं है ठीक है यह ऐसे ही रहए गा कि अलावें काटली बंदी कोई समान आपका बाहर ना निकले जितना चावल पेड़ सकते हैं जैसे यह बंदर है वैसे आपके संकट बंद रहें समझे बाला जी का ज्यान करते रहे और हनुमान जंजीरा मंत्र कोई मंत्र पड़ते रहे ट्र तर चूँ मह व्का निकले ड़के से बाल चचय इन कि एकल एक अब आपकि जाते समय पूंकि आप गाड़ी में जाएंगे बास में जाएंगे तो खुलना नहीं है अबस में जाओ गाड़ी में जाओ ट्रेन में जाते हैं तो यह खुलना नीची गाठ नहीं पाद रहा हूं तो यह तियार हो जाए ठीक है मैंने करके समाने सुरारा सब कुछ वीडियो में है वह आप देख लेंगे घर के शुक्षानती बने जाए घर का कीलन हो जाए घर में क अब इसे दोनों हाथ में लेगा अन्वान जी भाला जी महरास से आपके घर में जाते समय पूरे घर में घुमाएंगे जहां जहां चावल रखे थे और जितनी भी सदस्य होंगे सब के ऊपर से उतार के ले जाएंगे कम सब सात वार्या ग्यारा बार ठीक है और अपने रखे आपके ऐखे क्ळस्य चुछ होंडेक अपने अपने खे आपके इस बूल नच्जाओ है इसे एगते है और सो 네